अपने चुनाव प्रचार के दोरान बिलासपुर के स्वारगाट पहुंचे सांसद व भारती जन्ता पार्टी के उमीदवार अनुराग ठाकुर ने हुंकार बरी है। कहा कि हमारी लड़ाई कॉंग्रेस के उमीदवार से नहीं बलकि कॉंग्रेस पार्टी से है। अपनी कुर्सी के बारे में सोचते हैं फिर देश के बारे में जबकि परदान मंतरी नरंदर मोदी पहले देश के बारे में फिर अपनी बारे में सोचते हैं। उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस ने 55 साल में देश से गरीबी हटाने का नारा दिया था लेकिन कॉंग्रेस की 5 पेडियां देश से गरीबी नहीं हटा पाई हैं। उन्होंने कहा कि पिछले 5 सालों में कि इंदर सरकार ने 6 करोड लोगों को गरीबी रेखा से बाहर निकाला है जबकि कॉंग्रेस ने गरीब लोगों को और गरीब बना दिया था जबकि भाजपा की मोधी सरकार ने देश के 10 करोड लोगों को शोचाले बना कर दिये थे जिसस थी स्किल योजनक के तहट एक क्रोड युवा जो अपने व्यवसाइक को अंजाम देना चाहते हैं वे भी सुविधा का लाब ले सकते हैं मैई को होने वाला चुनाव देश और हिमाचल परदेश दोनों के लिए बहुत महत्पून हैं और भारती अंदर भाटी ने अपने चारों विजवार भोशित कर दिये हैं क्योंकि एक पर फिर हिमाचल की जनता भाजपा को चारों की चारों सीटे जिताएगी और केंदर में मोधी सरकार बनाएगी हर सर्वे में आ रहा है कि हिमाचल की चारों सीटे भाजपा जीतेगी लेकिन हम कड़ी बेहनत करेंगे लोगों के बीच में जाएंगे मोधी सरकार की और सांसत की उपलबधियों को लेकर जंता को बताएंगे और एक पर फिर शीवात पाकर अगले पांच वर्षों में देश का चहुमों की विकास करेंगे जिस तरह से पिछले 5 वर्षों में मोदी जीने 6 क्रोड ग्रीबों को ग्रीबी रिखा से बाहर निकाला अगले 5 वर्षों में हम इस से ज़्यादा काम करें ये आज तक कोई सरकार नहीं कर पाई थी जो मोदी सरकार ने किया है देश आज दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ने वाली खर्थ व्यस्ता बना है दुनिया देश के पहले पांच देशों में आगर भारत का नाम कड़ा हुआ है अब अगले पांच वर्षों में दुनिया के पहले तीन देशों में भारत को लाएंगे महान भारत बनाएं देश के चुनाओ इस देश के भविश्या के लिए रास्टर के भविश्या के लिए बहुत ही महत्तबून है और हमारा मानना है कि देश के भविश्या के साथ किवाओं का भविश्या जुड़ा है इसलिए हुआ बढ़ चड़कर इस देश के भविश्या को सुरक्षित हातों में सौंपेंगे और आज यह हर देशवासी हर नौजवान समझ रहा है कि यह देश अगर प्रक्षीत है इस देश का अगर भिविश्य उजबल है तो वो आदर्या प्रधानमंतिरी नेरंदरमुदी जी के हाथ में फ्रक्षीत है उस उदेशए को लेकर उस लक्षय को लेकर हमारे नौजवान हर बूत में काम करेंगे और यहां से हमारे लोग प्रिया पुर्टाशी नौजवान जुजारू नेता अनुराक ठारकुगों भारी वगों से विरेई बनाएंगे यह संकल्प नौजवानों ने आज इस समीलन में लिया है